हमारे प्रित्वे के एक चट्टान के टुकडे से लेकर एक जीवन से सम्रिद्ध क्रह बनने तक के सफर को तो आईए हम समय में पीछे चलते हैं थोड़ा और पीछे आज से करीब 4.6 अरब साल पहले हमारा सौर मंडल और एक नया जन्मा तारा जिसके चारो और धूल और चट्टान चकर काट रहे हैं यहां हमारी प्रित्वे का नामो निसान तक नहीं है हम समय में कुछ जादा ही पीछे आ चुके हैं अभी तक प्रित्वे के बनने की प्रक्रिया की सुरुवात नहीं हुई है लेकिन इसके निव तयार हो चुकी है यह चट्टान और धूल अब गुर्तवा करशन की वजह से आपस में जुड रहे हैं कई लाख सालों के बाद अब एक भीमकाई चट्टान के गोले में बदल चुकी है लेकिन इसे हम प्रित्वी नहीं कह सकते हैं क्योंकि आब ये बहुत ही गर्म है ये आज के वीनस यानि सुक्र ग्रह के समान है आज से करीब 4.5 अरब साल पहले धर्ती की सत्वा पूलिक तरह खौलते लावा से ढगिये आप गलती से भी नीचे पैर रखने की कुशिस मत करना वरना आपके पास दुबारा रखने के लिए पैर में ही वचेगा इस वक्त धर्ती के सत्वा का तापमान करीब 1200 डिग्री सलस्य से यानि ये जगह फिलाल नर्क से कम नहीं है यहां ऑक्सिजन का नामों निसान तक नहीं है धर्ती पे लगातार एस्टरोइट्स की बरसात हो रही है जो सत्व पर कई किलोमेटर लंबे खौलते लावा के नदियों का निर्मान कर रहे है और ये एस्टरोइट्स कहीं दूर के नहीं बलकि धर्ती के पडोसी है जो लगातार उससे टकरा रही है उपर देखिए यह है एक नया नवेला ग्रव थिया जो देजी से हमारी और यानि धर्ती की और बढ़ रही है गरी 15 किलोमेटर पर 30 सेकंड के रफतार से यानि एक गोली के रफतार से 20 गुना ज़्यादा तीज हमें इसका स्वागत करना है क्योंकि इसे की वज़ह से हमारी खुबसवे चांद की रचना होगी अब हमारी धर्ती चारो तरफ से अनगिन चटानों के टुकडे से घिर चुकी है यहां इतने चटानी टुकडे है कि इस वक्त हमारी धर्ती के पास भी सनिग्रा के समान अपना एक रिंग बन चुका है जो बिलकु सनिग्रा के रिंग के जैसा ही दो भागों में बटा है पहला रिंग आज के धर्ती और चांद के बीच में है और दूसरा चांद के पीछे इस रिंग से एस्टरोइट्स लगाता धर्ती पर बरस रहे है लेकिन एस्टरोइट्स की असल बारिस अभी भी सुरू नहीं हुए अब ये रिंग धिरे धिरे ग्राविटी की वज़े से एक 3000 किलोमेटर चौडे गोलिय पिंड में बदल जाएंगी और यहां हम देख रहे हैं हमारे चांद के जन्म को ये है हमारा चांद इसमें फिलाल कोई दाग नहीं है और ये अब हमारे धर्ती के काफी नस्दीक है जिसकी वज़े से ये हमें इतनी बड़ी दिखाई दे रहे है इसका सर्फेस अभी पूरी तरह से गर्म लावा से बना है और इतने करीब होने के वज़र से ये लगातार धर्ती पर अपना गुक्राकर्शन प्रभाव डाव रहे है करीब 30 लाग साल बाद अब हमारे सोलर सिस्टम में कुछ ऐसा होने वाला है जिसके बारे में आप लोग सायथ ही जांके होने है हमारे सौर मंडल के गैस जाइंट्स अपने और्बिट्स में बदलाव कर रहे है और इस बदलाव की वज़र से सौर मंडल के एस्टरोइट्स और कॉमेट्स के बीच में एक ग्राविटेशनल मेस तयार हो रहा है जो इन आप्सटरोइट्स और कॉमेट्स को सौर मंडल के आंतरिक भाग में धकेर रही है सिदे सिदे मंगल, सुक्र, बुद्ध और हमारी धर्टी की वज़र यही वो समय है जब हमारे चांद को इन आप्सटरोइट्स की वज़र से उसके जाने पैचाने दाग मिलने वाले है ज़र वे इस समय हमारा चांद भी बहुत बहुती गर्म था यह आस्मान में एक बड़े लैंटर्न की तरह चमकता था और यह धर्टी के इतने करीब था कि इसका गुद्वागर्शन हमारे धर्टी को आज की तुलना में 25 गुना जादा प्रभावित कर रहा था हमारे धर्टी पर एक दिन 24 गंटों का नहीं बलकि के वोई 6 गंटों का होता था और इसके कारण धर्टी के लावा के नदियों में लहरे आज के समुद्रिय लहरों से 20 गुना उपर तक उठती थी लेकिन भला हो हमारी चांद का जो धिरे धिरे समय के साथ साथ हमारे धर्टी से दूर चला जाएगा और इससे धर्टी की खुरनन धीमी होने लगेंगी और लावा के नदिया ठंडी होने लगेंगी जिससे धर्टी के सत्रा का निर्मान होगा इस वक्त आस्मान में ये भीमकाय चमकिला चांद ही एक मात्र चीज नहीं है जो आपका ध्यान अकरशित दरेगा बलकि अब आपको दो बहुत ही चमकिले तारे भी आस्मान में देखने को मिलेंगे लेकिन वे दोनों असल में तारे नहीं है ये दोनों असल में ग्रह है जूपिटर और सैटर्न सौर्मंडल के आंत्रिक ग्रह जैसे कि हमारी धर्ती वीनस मरकरी मार्स ये सब रौकी प्लैनेट्स है और ये ज्यादा समय तक पिगले हुए लावा के रूप में नहीं रह सकती है लेकिन वहीं जूपिटर और सैटर्न असल में ग्यास जायंट्स है जो कि आसानी से लंबे स समय तक गर्म रह सकती है धर्ती के जर्म के इस समय काल में जूपिटर का टेंपरिचर 5000 डिगरी साल्सियस और सैटर्न का 3000 डिगरी साल्सियस था इसका मतलब है कि जूपिटर उस वाक हमारे सूरज से भी ज्यादा चमकीला गा जैसा कि साइंटिस्ट कहते हैं कि तारे अपने जीवन के साथ साथ और चमकीले होते जाते हैं तो उस रमय हमारा सूरज आज से 30% कम चमकीला था परंतु 4 अरब साल के लंबे अवधी में जेग रहे भी धिरे धिरे ठंडी हो जाएंगी आईए चलते हैं वापस हमारी धर्ती पर धर्ती के वायो मंडल में फिलाल केवल एक ही गयस है मीथेन आप गलती से भी इसमें सास मत लेना वरनक कुछ मिंटों में ही आपकी मौत हो जाएगी लेट हैवी बंबार्डमेंट के दोरान धर्ती पर लगातार कॉमेट्स की भी बरसात हुई थी जिन्होंने अपने साथ पानी का धर्ती में परिवहन किया इस पानी धर्ती में समुद्रों का निर्मान किया धर्ती अब चारों तरफ से समुद्र से घीरी हुई थी लेकिन यहां ना तो पैर रखने के लिए जमीन था और ना ही सास लेने के लिए ऑपसिजन हमारी धर्ती अभी कुछ हद तक पित्वी कहने लायक बन चुकी है लेकिन अभी भ क्या हुआ था और धर्ती पर जीवन की शुरुआत कैसे हुई की इस पूरे कहानी को जानने के लिए आप इस सीरीज के एपिसोड वन और एपिसोड टू को जरूर देखिए यह दोनों एपिसोड आल्रेटी चैनल पर है वीडियो उसके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में और उपर आए के बटन पर मिल जाएंगे तो आज के लिए बस इतना ही अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें और अपने फ्रेंड्स और फैमली के साथ शेयर करें